शादियों में मिलने वाली gobhi aloo ki sabzi बिल्कुल हलवाई स्टाइल आज बनाने जा रहे हैं हम। Welcome है आपका Samad's Kitchen में। मैंने यहाँ पर लिया हुआ है एक मीडियम साइज़ का गोभी। आजकल बढ़िया गोभी आने लग गया है और इसके हम पत्ते निकाल देंगे और इसको कुछ इस तरह से आपको काटना है कि इसके जो छोटे फूल हैं यानी कि फ्लोरेट्स एकदम क्लीन कटें। तो इस तरह से पहले से जैसे डंठल काट लीजिए और इसको ऐसे निकाल लीजिए, क्योंकि हमें इसके बहुत छोटे पीसेस नहीं करना और ऐसे ही बिल्कुल हलवाई वाले भी काटते हैं। तो ये बस हमें बड़े-बड़े पीसेस इनके ऐसे तोड़ने हैं। तो ये देख लीजिए गोभी बिल्कुल कट के तैयार हो गया है। दो बड़े साइज़ के आलू लिए हैं और इनको भी बड़ा और लंबा काटा है। अब अपनी सब्जियों को हम वॉश कर लेते हैं अच्छी तरह से। तो बड़े-बड़े फूल गोभी के जो हमने काटे हैं इनको धो लेते हैं और धोने के बाद इसको आ, निकाल करके जो इसका पानी है उसको हम सुखा लेंगे। हल्के हाथों से इसको दबा करके सुखा लेंगे। और अब चलते हैं आलू भी धो लेते हैं। तो यहाँ पर आलू धुल गए हैं और यहाँ पर कढ़ाई में तेल अच्छी तरह से गर्म हो चुका है और डालेंगे इसमें गोभी। तेज़ आंच पर डालेंगे और इसको फ्राई करेंगे जब तक जब तक कि ये हमारे गोल्डन ब्राउन ना हो जाए और गोभी तलते तलते ही गल जाएगा, इतना हमें पकाना है। तो 80% तक ये पक जाता है। तो गोभी तलने के बाद हम आलू भी इसी तरह से फ्राई करेंगे और इसको निकाल लेंगे। तो ये सब्ज़ी बनाते टाइम मैं थोड़ा सा ये जो झारा होता है ना, ये जिससे हम निकालते हैं, ये टच हो गया था। तो ऐसे जब किचन में कुकिंग बनाते समय कितने लोग जले हैं ज़रा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आप जलने पे क्या करते हैं। तो मैं तो किचन में रखती हूँ टूथपेस्ट, तो बस जहाँ भी कभी कोई छींट पड़ गई ऑयल की या फिर कुछ टच हो गया तो बस जल्दी से टूथपेस्ट लगा लिया और काम ख़त्म। आराम भी मिल जाता है और स्पॉट भी नहीं पड़ता है। तो इस तरह के किचन हैक्स या टिप्स आप लोग क्या यूज़ करते हैं मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। तो यहाँ पे हमारी सब्जियाँ तल गई हैं और मैंने एक छोटा चम्मच तेल उसी से निकाल लिया है और एक चम्मच ज़ीरा डाला, ज़ीरा को हल्का सा फ्राई किया और साथ में डाल दी दो कटी हुई हरी मिर्च, हींग एक चौथाई चम्मच और इसको हल्का सा फ्राई करेंगे। फ्राई हो चुका है, अच्छी सी खुशबू आने लग गई है। प्याज डाल देंगे एक कटी हुई और प्याज को भी हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। प्याज फ्राई हो गई है, अब इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। बहुत ही बढ़िया tasty सब्ज़ी बनती है, बिल्कुल हलवाई स्टाइल की, पूरी या पराठे के साथ बहुत अच्छी लगती है। तो बस यहाँ पर अब हम तैयार कर लेते हैं मसाले। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और एक चौथाई चम्मच ज़ीरा पाउडर और पानी डाल करके इसका बढ़िया सा घोल बना लेंगे हम। तो उसको इस तरह करने से मसाले हमारे जलेंगे नहीं और बढ़िया मसालों की भुनाई हो जाएगी। तो मसाले घुल गए हैं और अब चलिए हम इसको डाल देते हैं। यहाँ पे अदरक लहसुन भी भुन चुका है और मसाला हम भून लेंगे।
तो दो से तीन मिनट तक मसाले को भूनेंगे। नमक डाल देंगे टेस्ट के हिसाब से, मैंने एक चम्मच नमक डाला है। और तो अब मुझे मसाला सूखा हुआ लग रहा है, थोड़ा सा पानी डाल करके इसको हम भून लेंगे जब तक कि हल्दी की कच्चेपन की स्मेल ना चली जाए। और अब आप ये देखिए तेल ऊपर आने लग गया है, मसाला भुन गया है और हम डाल देंगे इसमें एक बड़ा कटा हुआ टमाटर। टमाटर को थोड़ी देर गलाएंगे तो ढक्कन ढक करके रख देते हैं, इससे हमारा टमाटर थोड़ा सा मुशी हो जाए, गल जाए। बस ढक्कन ढका मैंने और इसको एक मिनट तक करीब ऐसे ही पकने देंगे। बस एक मिनट हो गया है, ढक्कन उठाया मैंने और ये टमाटर अच्छी तरह से गल चुके हैं, इनको मैश कर देंगे और मसाला बिल्कुल तैयार हो गया है। और यहाँ पर अब डाल देते हैं पानी ज़रूरत के हिसाब से, क्योंकि ये सब्ज़ी भुनी भुनी सी रहेगी, बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं है। तो आधा कप मैंने पानी डाला है। और ये जो हमारी फ्राइड हमारा गोभी और आलू था उसको डाल देंगे। तो अब सब्ज़ी को गलाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बस दो से तीन मिनट का टाइम लगेगा, क्योंकि फ्राई करते टाइम ही अच्छी खासी गल गई हैं। और बस मसाले के साथ इसको मिला देंगे अच्छी तरह से, ताकि मसाला पूरी तरह से सब्ज़ी में एब्जॉर्ब हो जाए। और यहाँ पर डाल देंगे थोड़ा सा हरा कटा हुआ धनिया और मिला देंगे इसके साथ भी, और थोड़ा सा गरम मसाला डाल देंगे। गरम मसाला ज़रूरी है, ऊपर से ज़रूर डालिएगा, हलवाई लोग भी ज़रूर डालते हैं। और गरम मसाला डाल दिया, मिला दिया। अब गैस को बिल्कुल धीमा रखेंगे और तो इस स्टेज में आप पानी अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। ढक्कन लगाएंगे और दो से तीन मिनट तक इसको धीमी आंच पर पकाएंगे। तीन मिनट हो चुके हैं, ढक्कन खोला मैंने, सब्ज़ी बहुत बढ़िया बनकर तैयार हुई है। और ये देखिए आलू पूरी तरह से गल गया है, गोभी भी गल गए हैं, पर घुले बिल्कुल भी नहीं, खड़े खड़े गोभी हैं जो अंदर से गले हुए हैं। देख लीजिए कितनी खूबसूरत सब्ज़ी लग रही है। पूरी पराठे के साथ ज़रूर ट्राई करिएगा। डेली Samad's Kitchen में मैं नई रेसिपी लेकर के आती हूँ, तो फॉलो कर लीजिए Samad's Kitchen को Instagram और Facebook पर, और Subscribe करिए यूट्यूब पर। Keep watching Samad's Kitchen. Thank you.